Hello दोस्तों, स्वागत है आप सभी का मेरे चैनल की एक और नई वीडियो में। दोस्तों अगर आपको कम्युनिटी टैब इनेबल करना है, किस तरह से इनेबल करना है, उसके लिए मैंने आपको चैनल पर वीडियो बना कर दे रखी है कि आपको 500 सब्सक्राइबर्स के बाद कम्युनिटी टैब किस तरह से इनेबल करना होता है और आपको अप्लाई कैसे करना होता है, इसके ऊपर भी वीडियो बना रखी है और बिना अप्लाई करे किस तरह से कम्युनिटी टैब मिलेगा इसके ऊपर भी वीडियो बना रखा है। तो आज मैं आपको एक ऐसे फीचर के बारे में बताने वाला हूँ जिसके फ़ायदे से आपको जो है आपके चैनल का लिंक है जो वो प्रोफेशनल तरीके से दिखने लगेगा। मतलब अगर आपको आपके चैनल को किसी को भेजना है तो वो आपको चैनल को बहुत ही आसानी से सर्च कर पाएगा। youtube.com/ आपके चैनल का नाम इस तरह से सर्च कर पाएगा। दोस्तों आपने देखा होगा कि 100 सब्सक्राइबर से पहले या फिर आप जब तक custom URL को इनेबल नहीं करते हैं अपने हिसाब से, तब क्या होता है, तब तक आपके चैनल का जो लिंक होता है वो बहुत ही लंबा होता है। मैं आपको दिखा देता हूँ किस तरह से आपको लिंक दिखता है। ये देखिए आपके चैनल का कुछ इस तरह से आप जो किसी को शेयर करते होंगे कि ये देखो मेरा चैनल है, इसको सब्सक्राइब करो, किसी दोस्त को या किसी को भेजते होंगे तो इतना लंबा लिंक यहाँ पर जाता होगा। आज मैं आपको बताऊँगा कि किस तरह से आप इस लिंक को बहुत ही छोटा कर सकते हैं। मतलब इतना यहाँ से यहाँ तक होगा और स्लैश के बाद आपके चैनल का नाम आएगा। तो आज की इस वीडियो में मैं आपको बताऊँगा कि आप अपने चैनल का लिंक है जो वो शॉर्ट कैसे कर सकते हैं बहुत ही आसानी से। यूट्यूब का एक प्रीमियम फीचर जो आपको मिलता है बहुत ही अच्छा। तो इसके लिए आपको क्या करना है, आपके चैनल पर चले जाना है। चैनल पर जाने के बाद यहाँ पर आपको आपका लोगो दिखेगा चैनल का, इस पर क्लिक करना है। इस पर क्लिक करने के बाद आपको YouTube studio को ओपन कर लेना है। दोस्तों सारे जो सेटिंग्स होते हैं, custom URL, community tab, ये सब सारे जो हैं YouTube studio आपका जो है बना हुआ होता है। आपको सेम तरीके से ही मोबाइल पर भी करना है, आपको ज़रूरी नहीं है लैपटॉप की ज़रूरत ही है, आप मोबाइल पर भी सेम तरीके से क्रोम ब्राउज़र में अपने चैनल को खोल कर यहाँ पर कर सकते हैं। अब दोस्तों यहाँ पर क्या करना है, आपको सेटिंग्स में नहीं जाना है, आपको यहाँ पर थोड़ा नीचे स्क्रॉल करना है। स्क्रॉल करने के बाद यहाँ पर एक ऑप्शन दिखेगा कस्टमाइजेशन। दोस्तों कस्टमाइजेशन पर आपको क्लिक करना है। दोस्तों जब आप कस्टमाइजेशन पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर इस तरह से खुलकर आ जाएगा और यहाँ पर एक ऑप्शन दिखेगा ब्रांडिंग का और बराबर में उसके दिखेगा बेसिक इन्फो। यहाँ पर आपको क्लिक करना है बेसिक इन्फो पर। यहाँ पर आपका डिस्क्रिप्शन दिखेगा, आप जो भी डिस्क्रिप्शन में लिखते हैं वो यहाँ पर दिखेगा। उसके बाद दोस्तों यहाँ पर आपको चैनल URL दिखेगा। ये देखिए यहाँ पर चैनल URL दिख रहा है और देखिए आपके चैनल का जो लिंक है वो काफ़ी ज़्यादा लंबा है। यहाँ पर आप किसी को भी कॉपी करके यहाँ पर सेंड कर सकते हैं। तो उसके लिए आपको क्या करना है, आपको जो है इस चैनल की लिंक को छोटा करना है। मतलब आपके चैनल का जो नाम है little techy, मेरे चैनल का नाम है little techy, तो इस नाम से मुझे जो है अपना लिंक क्रिएट करना है। इसको छोटा करके यहाँ पर मैं हटा दूंगा और यहाँ पर मैं लिख दूंगा little techy. तो यहाँ पर आपको क्या करना है, ये ऑप्शन दिख रहा होगा set a custom URL for your channel, इस पर आपको क्लिक करना है। तो दोस्तों यहाँ पर जैसे ही आप custom URL पर क्लिक करेंगे, यहाँ पर एक URL automatically create हो जाएगा। ये देखिए ये तो HTTPS तो यहाँ पर और www.youtube.com/c/littletechy, मतलब मेरे चैनल के नाम से यहाँ पर एक custom URL तैयार हो गया ऑटोमेटिकली यूट्यूब के द्वारा। अब आप यहाँ पर नीचे वाले पर जब आप क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आप क्या कर सकते हैं, कोई नंबर भी ऐड कर सकते हैं। मतलब आपका कोई लकी नंबर है, आप चाहते हैं आपकी बर्थ डेट है, उसको यहाँ पर आप ऐड कर सकते हैं। मतलब little techy 11, little techy 10, कुछ भी आप ऐड कर सकते हैं। लेकिन मुझे कोई नंबर ऐड नहीं करना है, आप मुझे सिर्फ इस तरह से ही रखना है। एंड www.youtube.com/littletechy यहाँ पर जो है इस तरह से मुझे रखना है। बहुत ही ज़्यादा प्रोफेशनल भी लग रहा है देखने में और अच्छा एकदम से फील आ रहा है। मतलब लंबे वाले लिंक से आपको छुटकारा मिल जाएगा। आप किसी को भेजेंगे, आप बोलेंगे स्लैश डाल के little techy सर्च करो, मेरा चैनल आ जाएगा। मतलब कहने में भी अच्छा लगता है और देखने में भी अच्छा लगता है। तो यहाँ पर आपको जो है इस तरह से कुछ आपका custom URL यहाँ पर आपने बना लिया है। आप custom URL जब आपने क्लिक कर लिया है इस पर, फिर आप यहाँ पर क्लिक करेंगे पब्लिश, इस पर आपको क्लिक करना है। तो जैसे ही दोस्तों आप पब्लिश पर क्लिक करेंगे और यहाँ पर कुछ इन्फॉर्मेशन आएगी। इसमें लिखा है कि जब आप एक बार custom URL बना देते हैं उसके बाद इसे आप चेंज नहीं कर सकते हैं। तो आपको जो है एक ही बार में अच्छे से कोई custom URL बनानी है। तो यहाँ पर जो custom URL मुझे दी गई है little techy नाम से, मुझे यही वाली रखनी है, मुझे कोई दिक्कत नहीं है इससे, और मैं यहाँ पर कंफर्म कर दूंगा। आपको कोई चेंजेस करने हैं तो आप जो है उस तरह से चेंजेस कर सकते हैं जैसा कि मैंने आपको पहले बताया था। तो यहाँ पर मैं कन्फर्म पर क्लिक कर दूंगा। अब देखिए यहाँ पर दो ऑप्शन आने लगे हैं, एक चैनल URL का ये वाला आ रहा है जो लंबा वाला लिंक है, और यहाँ पर एक custom URL आ रहा है जो कि यहाँ पर आपको दिख रहा होगा। तो दोस्तों यहाँ पर हमारा custom URL ready हो गया है। अब हम क्या करते हैं, किसी दूसरे चैनल को खोलते हैं और अपने चैनल को सर्च करते हैं क्रोम ब्राउज़र में। तो यहाँ पर एक नया टैब मैं खोलता हूँ। ये देखिए दोस्तों मैंने youtube.com/littletechy लिखा है। अब मैं एंटर प्रेस करूँगा, देखता हूँ मेरा चैनल खुलकर आता है कि नहीं आता है। यस, तो ये देखिए दोस्तों यहाँ पर जो है मैंने youtube.com/littletechy डाला और यहाँ पर मेरा चैनल ओपन हो गया है। तो आप भी अपने चैनल के लिए अगर custom URL बनाना चाहते हैं तो 100 सब्सक्राइबर कंप्लीट होने के बाद आपको इस तरह से कम्युनिटी टैब बना लेना है, जो कि बहुत ही कूल लगता है देखने में और सर्च करने में भी आसान रहता है अगर आप क्रोम ब्राउज़र में सर्च करते हैं। तो दोस्तों यही था आज का वीडियो कि किस तरह से आप अपने चैनल पर custom URL activate कर सकते हैं और बहुत ही आसानी से, एक बहुत ही आसान स्टेप्स में। तो अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो और इन्फॉर्मेटिव लगा हो तो वीडियो को लाइक कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब करके रख लीजिए। Thank you.